स्वामी विवेकानंद की जयंती पर राष्ट्र आज उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित कर रहा है। इस अवसर पर नैनीताल के हल्द्वानी में केंद्रीय रक्षा एवं पर्यटन राज्य मंत्री अजय भट्ट ने स्वामी विवेकानंद की मूर्ति का अनावरण किया। साथ ही म्यूजिकल फव्वारे का भी लोकार्पण किया। इस दौरान रन फॉर इंडिया के तहत बच्चों की दौड़ प्रतियोगिता में श्री भट्ट ने उनका उत्साहवर्धन किया।
और विवेकानंद जी के बारे में देश ही नहीं दुनिया जानती है। और आज वो हमारे सारे युवकों के आदर्श भी हैं। उनकी जीवनी को पढ़ने से बहुत सारी प्रेरणाएँ मिलती हैं और विश्व में किस तरह से विवेकानंद जी की मान्यता है, ये पूरे विश्व के कोने कोने में सारे लोगों को ज्ञात है और उनके इतने ज़्यादा डिवोटी हैं। मैंने पहले ही कहा है कि वो युवकों के आदर्श हैं। इसी के तहत यंग इंडिया जो हमारा कार्यक्रम है चयन का, उसमें आज ये हमारे बच्चे और उनसे सबसे छोटे बच्चे, उनसे कुछ बड़े बच्चे, फिर बड़े बच्चे, हमारे यूथ भी जगह जगह आज देश भर में इसी तरह की दौड़ें हो रही हैं।
वहीं स्वामी विवेकानंद की जयंती के अवसर पर चंपावत जिले में कई कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। यहां स्वामी विवेकानंद राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय लोहाघाट में प्रदेश स्तरीय ऑनलाइन प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम के साथ ही अतिथि व्याख्यान माला का आयोजन किया गया, जिसका विषय स्वामी विवेकानंद एवं भारत रखा गया। इस व्याख्यान माला में कई प्रबुद्ध लोगों द्वारा प्रतिभाग किया गया। कार्यक्रम के सह संयोजक डॉक्टर रुचिर जोशी ने बताया कि स्वामी जी की एक सौ साठवीं वर्षगांठ के अवसर पर महाविद्यालय की राजनीतिक प्रकोष्ठ द्वारा हर साल की तरह इस साल भी धूमधाम से कार्यक्रमों का आयोजन किया गया।
स्वामी विवेकानंद राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय द्वारा इस वर्ष भी बड़ी धूमधाम से इन कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। इसी कड़ी में हमारे राजनीति विज्ञान परिषद द्वारा आज एक कार्यक्रम का आयोजन किया जा, किया जा रहा है जिसके संयोजक डॉक्टर प्रकाश लखेड़ा हैं। इस कार्यक्रम में कल जो है एक राज्य स्तरीय प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, जिसमें विभिन्न महाविद्यालयों, विश्वविद्यालयों के छात्र हमारे साथ जुड़े और आज अद्वैत आश्रम मायावती के अध्यक्ष डॉक्टर श्री शुद्धिदानंद जी द्वारा एक अतिथि व्याख्यान भी यहाँ पे दिया जा रहा है।
कार्यक्रम के संयोजक डॉक्टर प्रकाश लखेड़ा ने बताया कि स्वामी विवेकानंद जी का लोहाघाट के प्रति बहुत गहरा जुड़ाव रहा है। उन्होंने जानकारी दी कि स्वामी जी सन 1901 में मायावती आश्रम आए थे और यहां 15 दिन प्रवास किया था।
स्वामी विवेकानंद जी का लोहाघाट से बहुत पुराना और एक आत्मीय नाता रहा है। जो अद्वैत आश्रम लोहाघाट में है, वो स्वामी जी के सपनों का आश्रम है, जहाँ पर सनातन धर्म के सत्य का बोध कराया जाता है, उसका ज्ञान कराया जाता है, उसका अनुभव कराया जाता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि इन दो दिवसीय कार्यक्रम में UTTARAKHAND के छात्र छात्राएँ बढ़ चढ़कर प्रतिभाग करें।